अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो है Thermometer. Thermometer जो है वो किसी भी ऑब्जेक्ट का temperature मेजर करने के लिए हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन क्या हो जाएगी? The device which is use to measure the temperature of a body is called thermometer. किसी भी बॉडी का अगर temperature मेजर करना हो तो हम उसके लिए कौन सी डिवाइस यूज़ करते हैं? Thermometer. Thermometer के अंदर जो हम मटेरियल यूज़ करते हैं, ठीक है, उसकी प्रॉपर्टीज़ जो है वो temperature चेंज होने के साथ साथ डिफरेंट होती है, ठीक है। डिफरेंट सब्सटेंस होंगे, उनकी प्रॉपर्टीज़ भी डिफरेंट होंगी, ठीक है। कुछ सब्सटेंस जो है वो अगर हम उसका temperature चेंज करें तो वो कलर चेंज कर लेते हैं, या वो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस शो करते हैं, या वो एक्सपेंड हो जाते हैं, ठीक है। डिफरेंट लिक्विड की डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं। सब substance change properties with temperature variation. अगर हम temperature चेंज करें तो आप सब्सटेंस जो है वो अपनी प्रॉपर्टीज़ को चेंज करते हैं। इसी तरह आपके पास some liquid expand, change colour and some show electrical resistance by changing temperature, ठीक है। कुछ लिक्विड जो है वो एक्सपेंड हो जाते हैं, कुछ कलर चेंज कर लेते हैं, कुछ क्या शो करते हैं, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस शो करते हैं। Thermometer के अंदर जो हम Thermometer मटेरियल यूज़ करते हैं उसके अंदर ये प्रॉपर्टी होनी चाहिए कि उसको जब हीट मिले तो वो एक्सपेंड हो जाए, ठीक है। Some substance expand when heated, ठीक है। कुछ ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो एक्सपेंड हो जाते हैं जब हम उनको हीट प्रोवाइड करते हैं। Prefer liquid has thermometric material because they have ability to expand on heating. कुछ लिक्विड की जो है एबिलिटी होती है जब हम उनको हीट देते हैं तो वो एक्सपेंड हो जाते हैं। Thermometer के अंदर जो हम लिक्विड यूज़ करते हैं उसके अंदर क्या क्या प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए वो हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं। नंबर वन, उसमें विजिबिलिटी होनी चाहिए, यानी कि अगर हम उसका temperature मेजर करें तो वो हमें लिक्विड नज़र आना चाहिए कि हम उसको इजीली मेजर कर सकें। दूसरा, उसमें यूनिफॉर्म थर्मल Expansion होनी चाहिए कि अगर वो हम उसको हीट दें, अगर वो temperature जो है वो कितना शो करे टेन डिग्री, अगर हम उसको उतना ही temperature फिर बढ़ाएं ट्वेंटी डिग्री हो जाए तो वो उस पर उतना ही Expansion शो करे, यानी कि डिसऑर्डर नहीं होना चाहिए, उसमें यूनिफॉर्म थर्मल Expansion होनी चाहिए। तीसरा, उसका फ्रीजिंग पॉइंट जो है वो बहुत लो होना चाहिए। चौथा, हाई बॉइलिंग पॉइंट होना चाहिए। फिर नॉन वेटिंग ऑफ ग्लास होना चाहिए। जो के दो मटेरियल हम Thermometer के अंदर यूज़ कर रहे हैं वो ग्लास को वेट नहीं करना चाहिए। गुड हीट कंडक्शन होनी चाहिए, जो हम मटेरियल यूज़ करें वो हीट को इजीली कंडक्ट कर ले। स्मॉल स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी होनी चाहिए, उनके अंदर जो हीट स्टोर करने की जो कैपेसिटी है वो कम होनी चाहिए ताकि वो temperature को इजीली मेजर कर सके।